अभी मैं जनपद गाजीपुर में हूँ और गाजीपुर में हथौड़ा ग्राम सभा है और यहीं पे मैं उपस्थित हूँ। ये हमारे बगल में देख रहे हैं अ, Surya kumar Yadav जो कि बल्लेबाज हैं, बहुत अच्छे। अभी उनका आज मैच होने वाला है लखनऊ में अ, न्यूजीलैंड के खिलाफ। तो देखिए उनके मैं घर पे आया हूँ, उनके दादाजी हैं, थोड़ा सा हालचाल जानेंगे कि उनका जो आज मैच है उस मैच को लेकर ये क्या महसूस कर रहे हैं। और लोग भी घर पे बैठे हुए हैं, उनसे भी बात करेंगे थोड़ा सा, और कुछ लोग गए भी हैं मैच देखने के लिए। दादाजी स्वागत है।
हाँ देखिए, पहले तो मैं अपना परिचय बता दूं कि विश्व चैंपियन महान बल्लेबाज क्रिकेटर सूर्य कुमार के दादा Vikram Singh Yadav, president police medals Bharat सरकार से सम्मानित, ग्राम हथौड़ा, गाजीपुर जनपद जो बनारस से सटा हुआ है और जिसको लाहौरी काशी भी बोलते हैं, का निवासी हूँ। और सूर्य कुमार का आईसीसी बोर्ड ने भी अभी डिक्लेयर किया है कि वो विश्व चैंपियन बल्लेबाज हिंदुस्तान का नंबर एक, हिंदुस्तान का नंबर एक बल्लेबाज तो है ही है, पूरे वर्ल्ड का इस समय नंबर एक पर बल्लेबाज है, जो पूरे हिंदुस्तान हमारी जनपद के लिए, हमारे जनपद के लिए, लाहौरी काशी गाजीपुर के लिए तो है ही है, गांव घर के लिए तो है ही है, हिंदुस्तान के लिए पूरा है। और ये बहुत गौरव का विषय है। साथ ही पूरी दुनिया में सूर्य की किरणें फैल रही हैं, जिसका आज उदाहरण लखनऊ स्टेडियम में, अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम में मिलने वाला है। और घर के भी लोग गए हैं, आठ दस आदमी बनारस में रहते हैं, विनोद यादव, कपूर यादव, ऋषि यादव, ये लोग गए हैं गाड़ी से। यहाँ के भी आदमी गए हैं बहुत, बनारस से चार पाँच सौ आदमी गए हैं, जो कि कम से कम हमको उम्मीद है सत्तर अस्सी गाड़ियाँ कल शाम को रवाना हुई वहाँ लखनऊ के लिए। और सबकी निगाहें बड़ी उत्सुकता से सूर्य की किरणें देखने के लिए ललायित हैं। और मैं भी इंतज़ार कर रहा हूँ कि कब शाम होगी, सात बजेगा और सूर्य अंधेरे में भी उदय होगा, ऐसा इंतज़ार किया जा रहा है। उम्मीद है कि इन सब इच्छाओं को पूरा करते हुए सूर्य निकलेगा और उसकी छटा बिखरेगी।
दादाजी एक चीज़ और जानना चाहेंगे कि एक Cricket जो मैच है, जो गेम होने वाला है, लखनऊ हो रहा है, इतना काफ़ी नज़दीक, अभी तक तो काफ़ी दूर दूर हो रहा था, लेकिन बिल्कुल आपके एकदम पास में है, जहां आप भी जा सकते थे, फिर आप <laughs> उनका मैच, इतना शानदार मैच देखने के लिए आप नहीं गए अभी?
हम इसलिए नहीं गए कि थोड़ा सर्दी थी और मेरी उम्र भी थोड़ा एट्टी एट ईयर्स है तो मैं बहुत संभल कर रहता हूँ। लेकिन वहाँ गेम होगा, वो जीतेगा तो हमारी ऊर्जा बढ़ेगी, हमारी एज जो है बढ़ती जाएगी। अभी ऐसा करता है कि मैदान में बैठा दीजिए और किसी भी चीज़ पर इंग्लिश में हमको दे दीजिए, मैं दस पंद्रह पन्ना लिख कर फेंक दूंगा।
हम्म।
इतना मेरे को एहसास मालूम होता है कि मालूम पड़ता है कि अंग्रेजी मेरे रू रू में भरी हुई है। मैं जब सर्विस में था, वायरलेस में डिपार्टमेंट में, तो मैं इंग्लिश को कुछ नहीं समझा। बड़ी बड़ी डिक्शनरी को हमने, भार्गव डिक्शनरी मिली थी, उसको हमने चार खंड में किया कर अपने साथ रखा था। जब रिटायरमेंट हुआ तो हमने जमा कर दिया। इतना मैं, मेरे को आज जब प्रेसिडेंट पुलिस मेडल मिला उस समय मैं दिल्ली में था और मेरे को फूलों माला से मैं सज गया। मैं सोचता था कि ये दिन आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन आज वो दिन उससे बढ़कर आ गया है कि आज जो है फूलों मालों की गड़गड़ाहट, पूरी दुनिया की गड़गड़ाहट हम अपने कानों से सुन रहे हैं। इसके लिए इससे बढ़कर और क्या होगा। इसीलिए मैंने सोचा कि जाने से थोड़ा तबीयत डाउन हो गई तो दिक्कत होगा, इसलिए मैं नहीं गया।
देखिए, जब पोता गेम <laughs> जब हर बॉल पे जब मारते हैं चौका छक्का और रन बनाते हैं तो जितना शोर होता है स्टेडियम में, उस शोर को देख सुनने के बाद इनके मन में और उबाल आता है और उससे <laughs> कह रहे हैं दादाजी कि हमारी उम्र बढ़ती है और हमें ऐसा महसूस होता है कि हम अभी बिल्कुल जवान हैं और कब जो है हम भी स्टेडियम पे पहुंच जाएं, लेकिन मजबूरी है कि उम्र काफ़ी ढल गई है तो थोड़ा सा सेहत पे भी ध्यान देना है, इसलिए जो है गए नहीं है। और परिवार से लोग भी गए हैं वहाँ पे।
हाँ, सब जुटे हुए हैं लोग, यहाँ से भी आदमी गए हैं, बनारस से भी गए हैं और सबकी निगाह।
अच्छा जी, आपसे अभी तो अभी मैच मैच शाम को होने वाला है, तो Surya kumar Yadav से आपसे बात हुई कि नहीं?
नहीं, बात नहीं हुई, लेकिन वो कल जो है शाम को वहाँ पहुँच गया, लेकिन थोड़ा बात मामूली सा हुई, डिटेल में नहीं हुई, क्योंकि वो टिकट जो है उनको मिलता है, तो एक लड़का बोला तब बोला कि दे दूंगा, आज सवेरे मिल गया होगा।
आपको जैसे आपको वहाँ पे जाने के लिए, बुलाने के लिए वहाँ मैच पे तो बात किए होंगे कि नहीं दादाजी आइए? <laughs>
अरे हमको तो क्यों नहीं, वहाँ उनकी वो और भी है देवीशा यादव, सब लोग बोले कि दादा ये आग्रह कर रहे हैं, लेकिन मेरी मजबूरी थी, लेकिन कोई बात नहीं, हमको ऊर्जा मिलेगी।
जी।
आज अगर वो अच्छा स्कोर बना लेता है तो एज हमारी निश्चित दस साल और बढ़ेगी, पंद्रह साल बढ़ेगी और मैं अपने को जवान महसूस करूंगा।
वाह।
आज की निगाहें टिकी हुई हैं।
जी, अब देखिए सब लोग की निगाहें टिकी हुई है, लेकिन आज सूर्य कुमार के बल्लेबाज बल्लेबाजी से दादाजी की उम्र बढ़ने वाली है। अच्छा दादाजी, आप एक बार हमारे चैनल पे पहले भी इंटरव्यू आप दिए थे और उसमें आप Surya kumar Yadav को जो आशीर्वाद दिए थे और ऐसा आशीर्वाद दिए कि उस समय के बाद आज तक उनका हर परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा। तो आज फिर लखनऊ मैच होने वाला है, तो आज कैसे आशीर्वाद उनको किस तरह से दे रहे हैं आप?
आज आशीर्वाद तो बंडल ऑफ thanks, इतना आशीर्वाद है कि हम गिन नहीं सकते। बहुत ज़्यादा है हमारा विश्वास, हमारा आशीर्वाद, जनता का आशीर्वाद, सबका आशीर्वाद है। इसीलिए मैं संक्षेप में कह दिया कि बंडल ऑफ thanks मैं सभी लोग दे रहे हैं, हम तो दे ही रहे हैं।
जी जी, पूरे इंडिया के सभी दर्शकों का यही शुभकामना रहती है उनके साथ कि हम जो ये मैच है हम लोग के पक्ष में है और काफ़ी शानदार उसका प्रदर्शन रहे। अभी शाम होते ही सात बजे से पहले ही टीवी ऑन करके आप बैठ जाएंगे और जब तक मैच नहीं ख़त्म होगा <laughs> तब तक आप हिलेंगे नहीं।
हाँ, बैठ जाएंगे। हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं।
जी।
मैं ख़ास तौर से हमारे भाई हैं राम मूरत जो गए हैं वो छिड़कने के लिए खाद, वो हमेशा खोल कर बैठ जाते हैं जब टाइम से पहले और देखते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और मैं भी देखता हूँ, सभी लोग गांव के भी आदमी आते हैं, देखते हैं बड़ी उत्सुकता से, बहुत प्रेम पूर्वक, बहुत श्रद्धा से देखते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद दादाजी, आपने जो अपने विचार को हमारे चैनल के माध्यम से दर्शकों के बीच रखे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और बाकी कुछ गांव के लोग भी आए हुए हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे कि Surya kumar Yadav को वो किस तरह से शुभकामना देते हैं और उनके मैं घर पे हूं और मैच ये लोग कैसे देखते हैं। अभी बिल्कुल पास में मैच होने वाला, तो वहाँ पे ये लोग जाने के लिए कोशिश की है कि नहीं की है, वो भी जानेंगे। सर स्वागत है आप लोग का, क्या नाम है?
अनिल कुमार यादव।
अच्छा, इसको छोड़ दीजिए, यहीं के रहने वाले हैं, गांव के ही हैं?
हाँ यही हाँ गाँव।
अच्छा अच्छा, इधर से इधर से ले लीजिए। अच्छा, आप आप नहीं गए हैं लखनऊ?
नहीं थोड़ा एक लोग बगल के एक्सपायर हो गए हैं तो आज घाट था इसीलिए रुक गए हैं।
अच्छा अच्छा
नहीं हम भी गए होते।
अच्छा, मैच मैच मिस नहीं करते हैं आप लोग?
नहीं नहीं हम लोग तो Cricket के एकदम दीवाना है दीवाना है।
हाँ, क्या आज की मैच में क्या खास रहेगी?
आज के मैच में खास क्या आज इंडिया जीतेगी और क्या। इंडिया जीतेगी सूर्या
और कि उम्मीद क्या है, उम्मीद क्या है Surya kumar Yadav से, उम्मीद क्या है अभी?
सूर्य कुमार मैच जिताएगा आज खेलेगा।
अच्छा,
उस दिन तो आउट हो गया था लेकिन आज खेलेगा।
हम्म हम्म।
सूर्य कुमार जैसा बल्लेबाज पूरे विश्व में नहीं है।
जी, आपका सर परिचय?
मेरा नाम सिकंदर यादव है।
जी।
मैं हथौड़ा गाँव का है।
हम्म। आ, क्या आप मैच आप तो देखिए देखते ही हैं, डेली फैन है उनका।
एकदम देखते हैं भाई हमारे गाँव के हैं वो हमारे एक तरह लड़के लगते हैं लड़के लगते हैं वो।
अच्छा।
हाँ ये हमारे बड़े बाप पिताजी हैं और बहुत अच्छा खेलते हैं।
हम्म हम्म।
उस दिन आउट हो गए सैंतालीस रन बनाकर और इस समय बहुत बढ़िया खेलेंगे।
हम्म। हम्म हम्म। क्या उम्मीद क्या है उनके प्रति और Cricket इस मैच के प्रति, क्योंकि अब नया सत्र 2023 में यह पहला मैच है यूपी में।
हाँ पहला था हाँ पहला बहुत बढ़िया खेलेंगे लखनऊ में है मैच वो शानदार प्रदर्शन करेंगे भाई साहब इस समय।
हम्म। अच्छा अच्छा। और क्या क्या यहाँ पे ये भी देखा हूँ कि मैच जिस दिन होता है उस दिन शाम को एलसीडी लगा दी जाती है बाहर और काफ़ी जितना दर, द्वार पे काफ़ी भीड़ हो जाती है।
एकदम एकदम यहाँ बहुत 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 भीड़ होती है गाँव के सब लोग इकट्ठा होकर वो मैच देखते हैं।
अच्छा, तो आज भी तो उस तरह से व्यवस्था होगी।
हाँ बहुत पूरी पूरी व्यवस्था हर जब मैच आता है तब उनका व्यवस्था लगती यहाँ रहता है।
अच्छा,
हाँ।
हाँ यहाँ पे देखते हैं।
देखिए अभी उनके घर पे हूँ और काफ़ी लंबा चौड़ा यहाँ पे उनका प्रांगण देख रहे हैं, उनके दरवाजे पर द्वार है और यहाँ पे शाम होते जैसे सात बजे मैच स्टार्ट होता है उसी समय यहाँ पे एलसीडी बाहर लगा दी जाती है और पूरे गांव के लोग, महिला हो या पुरुष हो या जो भी हो, सब लोग बच्चे एक साथ बैठ के, जैसे लगता है कि यहाँ पे लखनऊ का स्टेडियम या फिर जो भी स्टेडियम है वो इनके घर पे ही गांव में गाजीपुर में स्थापित हो गया है। और जैसे स्टेडियम में अनुभव होता है उसी उसी तरह से यहाँ पे भी अनुभव होता है कि मैच का एकदम लगता है कि लाइव हम देख रहे हैं, बिल्कुल पास से देख रहे हैं Surya kumar Yadav को। और वही यहाँ पे शाम को फिर सात बजे होने वाला है। और ये देख रहे हैं जबकि इतना बड़ा पोस्टर वोस्टर लगा हुआ है और उनके अभी शाम को तो सात बजे अब तो हम रहेंगे नहीं, देखते हैं, प्रयास करेंगे कि हम आपको दिखाएँ। बाकी बस इस वीडियो में इतना ही। अ, अब लखनऊ का आज का जो मैच है वहाँ पे मैं भी शुभकामना करता हूँ कि इंडिया अ, के लिए जो Surya kumar Yadav खेल रहे हैं वो गाजीपुर का नाम रोशन कर रहे हैं। और ऐसा आज, आज के उनकी बल्लेबाजी पे हमारी यही आशा है कि ऐसी आज बल्लेबाजी करें कि गाजीपुर का नाम, केवल नाम गाजीपुर का आते ही सबको ये डर हो जानी चाहिए कि अरे गाजीपुर तो बहुत वीरों की धरती है। तो बस इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।